नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि शमशान घाट से शव उठा ले गई पुलिस। तो क्या पूरी न्यूज़ है, कहाँ की न्यूज़ है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि होने ही वाला था अंतिम संस्कार, तभी पुलिस आई और शव को उठा ले गई। तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। तो हिमाचल प्रदेश के मंडी से न्यूज़ है कि सारी तैयारियां हो चुकी थी, शव का अंतिम संस्कार किया ही जा रहा था कि शव को अग्नि दी जा रही थी कि तभी पुलिस शमशान घाट जा पहुंची और शव को उठाकर अपने से साथ जो है ले गई। पुलिस के यूं अचानक शमशान घाट पहुंचने से वहां हड़कंप मच गया। पुलिस शव का पोस्टमार्टम कराने के लिए अपने से साथ ले गई। मामला मंडी जिले के गोहर क्षेत्र के जो है कंडोल गांव का है। दरअसल गोहर क्षेत्र के कंडोल गांव की चौतालीस वर्षीय निवेदिता गुप्ता ने आज सुबह अपने घर पर फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली थी। निवेदिता की मौत होने के बाद जो है उसके मायके पक्ष को जो है सूचना दी गई और फिर उनकी ही उपस्थिति में अर्थी सजाकर शमशान घाट लाया गया। निवेदिता के मायका पक्ष ने हालांकि निवेदिता की मौत पर किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं जताया था, परंतु निवेदिता की बहन ने जो है पुलिस को ऑनलाइन इस संबंध में शिकायत दी। इसके बाद पुलिस ने शमशान घाट पहुंचकर जो है शव को अपने कब्जे में ले लिया। बता दें कि मृतका पेशे से शिक्षिका थी और इनके पति अजय गुप्ता जल शक्ति विभाग में बतौर सहायक अभियंता कार्यरत हैं। एएसपी मंडी आशीष शर्मा ने मामले की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि डीएसपी हेडक्वार्टर राजेश उपाध्याय खुद मौके पर गए हैं और कानूनी कार्रवाई अमल में जो है लाई जा रही है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट मंडी की ये न्यूज़ है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।